और हेलो फ्रेंड्स, आज के बाजार के मोमेंटम को देखते हुए कल के लिए क्या रणनीति बना सकते हैं, कल के लिए कौन से इंपॉर्टेंस लेवल है, समझते हैं इस वीडियो के माध्यम से। और आज बाजार बंद होने के बाद एफ आईज और डी आईज के जो आंकड़े निकल के आए वो काफ़ी ज़्यादा भयानक देखने को मिल रहे हैं, तो उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए और उसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे। जो कि आज बाजार में देखें तो लास्ट आधे घंटे के ट्रेडिंग सेशन में ऊपरी लेवल से जो सेलिंग प्रेशर है वो कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग देखने को मिला था। निफ्टी में तकरीबन 80 पॉइंट का स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर आया था, जो कि आज फिर न्यू ऑल टाइम हाई लगाया, लेकिन सेलिंग प्रेशर आधे घंटे में हावी होता हुआ नजर आया। बैंक निफ्टी की मैं बात करूं तो वहां पे भी 200 पॉइंट का स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर लास्ट आधे घंटे में ही देखने को मिला। यानी फ्रेंड्स कहीं ना कहीं लास्ट आधे घंटे के ट्रेडिंग सेशन में जो माहौल है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमें चिंताजनक देखने को मिला था, तो भी समझते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे एफ आई और डी आई के आंकड़ों की बात करूँ तो आज डी आई ने आप देख सकते हैं पाँच हज़ार छः सौ बयासी करोड़ की बाइंग की है और सेलिंग की बात करें तो तकरीबन छः हज़ार चार सौ छब्बीस करोड़ की सेलिंग की है। यानी अगर हम नेट वैल्यू देखें फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको माइनस में नेट वैल्यू देखने को मिलेगी। जितना डी आई ने खरीदा है उससे ज़्यादा तो बेच दिया है माल, यानी तकरीबन 745 करोड़ के आसपास की बिकवाली डी आई की ओर से आज देखने को मिली है। जहां तक एफ आई की बात है तो एफ आई ने आज तकरीबन 6600 करोड़ की बाइंग की है, उसमें से सेलिंग की बात करें तो 5360 करोड़ के आसपास की सेलिंग देखने को मिल रही है। यानी अगर हम नेट वैल्यू देखें फ्रेंड्स तो 1240 करोड़ के आसपास की खरीदारी एफ आई की ओर से देखने को मिल रही है। यानी फ्रेंड्स जैसा आपने पहले भी देखा होगा कि जब एफ आई खरीदते हैं तब डी आई सेल करते हैं और जब डी आई सेल करते हैं तब एफ आई बाइंग करते हैं, तो यहाँ पे सिचुएशन वही देखने को मिल रही है। लेकिन एफ आई की ओर से जो खरीदारी के आंकड़े वो ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, लेकिन साथ में डी आई भी देखें तो यहाँ पे बिकवाली के आंकड़े बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं फ्रेंड्स, तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जहां तक निफ्टी और बैंक निफ्टी के लेवल्स की बात है तो निफ्टी की मैं बात करूं फ्रेंड्स तो दोपहर के बाद जो कि सेलिंग प्रेशर हावी होता हुआ नजर आया, अस्सी पॉइंट की स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर देखने को मिले, जो कि आज ओपनिंग तो काफी स्ट्रॉन्ग थी, ओपनिंग के बाद एक बहुत ही बढ़िया न्यू हाई भी देखने को मिला है। तो आज की ओपनिंग का जो स्ट्रॉन्ग मोमेंटम था तकरीबन अठारह पाँच सौ पचास के आसपास का, वही लेवल फ्रेंड्स यहाँ पे जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह आपको देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ से स्ट्रॉन्ग बाइंग आई थी, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ग्रीन कैंडल बनी थी। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि एक हल्का सा सपोर्ट लेवल देखने को मिल सकता है अठारह पाँच सौ पचास के आसपास। अगर यहाँ पे लेवल ब्रेक होता है तो कोई अच्छा लेवल है नहीं जो प्राइस को रोक सके। यहाँ पे आपको अठारह चार सौ रुपये तक के करेक्शन निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। अठारह चार सौ से अठारह चार सौ पचास, ये जो पचास पॉइंट की जो रेंज है, जहाँ से भी आप देख सकते हैं पिछले दिनों अच्छी बाइंग देखने को मिली थी, तो इन्हीं लेवल के आसपास आपको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल देखने को मिल सकता है। तो ये दो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और न्यू हाई जो आज बनाया है अठारह छः सौ अस्सी के आसपास, उन लेवल को ब्रेक करता है तभी आपको फर्दर न्यू तेजी देखने को मिल सकती है, स्पेशली निफ्टी में। जहां तक बैंक निफ्टी की बात है तो बैंक निफ्टी में भी फ्रेंड्स जो हमने लेवल कल डिस्कस किया था यस्टरडे तियालीस हज़ार दो का, उसी लेवल से मैं आज रिजेक्शन देखने को मिला है फ्रेंड्स। तो अगर आप मेरा वीडियो डेली बेसिस पे देख रहे हैं तो आपने डेफिनेटली ये नोटिस किया होगा और यहाँ पे आपने डेफिनेटली शॉर्ट साइड आपने पोजीशन बनाई होगी और अच्छा मुनाफा भी निकाला होगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अच्छा रिजेक्शन देखने को मिल गया। अब यहाँ पे मैं सपोर्ट लेवल की बात करूँ तो जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो बयालीस आठ सौ अस्सी का, जहाँ से मल्टी टाइम में सपोर्ट लेता हुआ बैंक निफ्टी देखने को मिला है। तो ये सपोर्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है बयालीस आठ सौ अस्सी का। ये लेवल ब्रेक होता है तो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल बयालीस छः सौ का आपको देखने को मिल सकता है। तो बयालीस छः सौ का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। अगर बयालीस छः सौ के लेवल को भी ब्रेक करता है तो और बड़ी गिरावट की सिचुएशन आपको बैंक निफ्टी में नजर आ सकती है। लेकिन फ्रेंड्स जैसे ही यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक करता है, तियालीस दो सौ साठ के लेवल को ब्रेक करता है, जो कि प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम है, लेकिन अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो बड़ी तेजी फिर से बैंक निफ्टी में नजर आ सकती है। लेकिन जैसा कि फ्रेंड्स आप सबको पता है कि बाजार में बहुत ही बढ़िया तेजी देखने को मिल चुकी है, तो कहीं ना कहीं ऊपरी लेवल से थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकता है। तो इस इन लेवल के आसपास ज़्यादा बुलिश रहना मैं सही नहीं मानता हूँ। मुझे लगता है कि यहाँ पे थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है, तो बेरिश व्यू रखना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।